Hello, my name is Ved and I welcome you to Program Your Mind. आज मैं आपके साथ एक बहुत ही पावरफुल कॉन्सेप्ट के बारे में बात करने वाला हूं। That is how you can attract wealth into your life. आप अपनी जिंदगी में मनी को, wealth को कैसे अट्रैक्ट कर सकते हैं। लेकिन इसके पहले कि हम आगे बढ़ें, मैं चाहता हूं कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को भी प्रेस करें so that you do not miss any important video. अब Law Of Attraction के बारे में एक बात समझ लेना बहुत ही ज्यादा जरूरी है कि मनी आपकी जिंदगी में कितना आएगा ये इस बात पर डिपेंड करता है कि मनी के साथ किस तरह की फीलिंग्स एसोसिएटेड हैं। यानी मनी और फीलिंग्स, ये दोनों का जो कॉम्बिनेशन है वो कैसा है, उनका कनेक्शन कैसा है, यही डिटरमाइन करता है कि आप जिंदगी में wealth को अट्रैक्ट कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे। इसके लिए मैं आपको फाइव वेज बताने वाला हूं और अगर हर वे को आप फॉलो करेंगे तो आप बहुत मेजर चेंज क्रिएट कर पाएंगे अपनी जिंदगी में। So let's start with the first way. Now जो फर्स्ट वे है वो ये है कि बहुत सारे लोग अपनी जिंदगी में जब पैसे देने की जरूरत पड़ती है, यानी कि उन्हें कहीं ना कहीं पैसे पे करने होते हैं, तो वो नेगेटिव फील करना शुरू कर देते हैं। उन्हें ऐसा लगता है कि जैसे मैं गरीब हो रहा हूं या मेरे पास पैसे की कमी हो जाएगी, या सामने जो भी चीज़ है वो कितनी ज़्यादा महंगी है, या अगर मेरे पास कोई बिल आया है तो वो कितना ज़्यादा है, वो कितना ज़्यादा मुश्किल है मेरे लिए पे करना। तो जब भी आप ऐसा महसूस कर रहे हैं तो आप मनी के साथ नेगेटिव फीलिंग्स को एसोसिएट कर रहे हैं। इससे फर्क नहीं पड़ता कि पैसे आने के साथ या पैसे जाने के साथ किसके साथ आप फीलिंग्स एसोसिएट कर रहे हैं, अल्टीमेटली ये फीलिंग्स तो मनी के साथ ही कनेक्ट हो रही है। तो इसे चेंज करने के लिए मैं आपको एक बहुत ही कमाल की एक्सरसाइज बताता हूं, एक टिप देता हूं, और अगर आप वो उसे फॉलो करेंगे तो आप बहुत जल्दी इन फीलिंग्स को चेंज कर पाएंगे। यानी कि पैसे आने के टाइम तो आप पॉजिटिव फील करते ही हैं, लेकिन पैसे देने के टाइम पे भी आप पॉजिटिव फील करेंगे। देखो क्या होता है कि जब हमारे पास कोई बिल आता है या हमें किसी प्रोडक्ट का प्राइस पे करना होता है या किसी सर्विसेज का प्राइस पे करना होता है, तो उस पर्टिकुलर टाइम पे हमारा ध्यान इस पे चला जाता है कि ये कंपनी या ये पर्टिकुलर पर्सन मेरे से कुछ पैसे लेके जा रहा है, छीन के जा रहा है, और वो हमें बहुत ज़्यादा अनईजी करता है। और इसे Subconscious Mind पे एक नेगेटिव इफेक्ट आता है और Subconscious Mind को पॉजिटिवली प्रोग्राम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आपको ध्यान क्या रखना है कि जब भी नेक्स्ट टाइम आप किसी बिल को पे करने वाले हैं, आप किसी को भी कोई पैसे पे करने वाले हैं, तो अपना फोकस लेके जाइए कि एग्जैक्टली वो क्या सर्विस है या वो क्या प्रोडक्ट है जो आपको मिला है और उसके पीछे कितने सारे लोगों का एफर्ट होगा, और जितने सारे लोगों ने एफर्ट किया है उन सारे लोगों के बीच में वो जो आप मनी दे रहे हैं, ज़रा सा मनी, वो डिस्ट्रीब्यूट होने वाला है। शायद उसका एक बहुत ही छोटा सा फ्रैक्शन लोगों तक पहुंचेगा और उनकी ज़िंदगी में कुछ वैल्यू एडिशन वो कर सकता है।
इनफैक्ट अगर आपके पास अनलिमिटेड wealth होती तो शायद आप उनमें से बहुत सारे लोगों को बहुत सारे पैसे देना चाहते, क्योंकि उसके थ्रू उनकी ज़िंदगी में कुछ वैल्यू ऐड हो सकती थी। मे बी हो सकता है उनके पेरेंट्स की दवाई का खर्च उससे पे हो सकता था, मे बी उनके घर में जो बच्चे हैं उनकी एजुकेशन की फ़ीस वहाँ से पे की जा सकती थी, या मे बी उनकी ज़िंदगी को चलाने के लिए जो बेसिक नीड्स हैं वो शायद वहाँ से पूरी हो रही होंगी। आपको नहीं पता कि सामने वाले की ज़रूरतें क्या-क्या हैं और कितनी ज़्यादा हैं, और आप जो बिल पे कर रहे हैं उसका एक बहुत छोटा सा पोर्शन उस तक पहुंचने वाला है। जैसे ही आप ऐसा देखना शुरू करेंगे आपको महसूस होना शुरू होगा कि जब आप पैसे देते हैं तो आप और भी पैसे देना चाहते हैं, और जब आप और भी पैसे देना चाहते हैं, इस ट्यूनिंग में, इस फ्रीक्वेंसी में चले जाते हैं, तो यूनिवर्स भी आपकी तरफ अनलिमिटेड wealth फ्लो करना शुरू कर देता है, सो that वो wealth आप तक आए और आपके थ्रू बहुत सारे लोगों तक जाए। आप कभी भी देखिएगा कि जो सक्सेसफुल लोग हैं, जो अपनी ज़िंदगी में बहुत सारा wealth पॉजेस करते हैं, उसमें से रेयरली आपको कोई ऐसा मिलेगा जो सारी wealth को बांध के या जिसे कहते हैं पकड़ के रख लेना चाहता है। बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो अपनी अच्छी लाइफस्टाइल जी रहे हैं, अच्छे घर खरीद रहे हैं, अच्छी गाड़ियों में चल रहे हैं। क्यों? क्योंकि वो बहुत सारा पैसा लोगों तक डिस्ट्रीब्यूट हो रहा है, चाहे वो कार को बनाने वाली कंपनी हो या वो पेट्रोल पंप वाला पर्सन हो जो उसमें पेट्रोल डाल रहा है। हर किसी की ज़िंदगी में कुछ ना कुछ पैसे जा रहे हैं। अगर किसी ने बहुत बड़ा घर बनाया है तो सोचो कितने लेबर्स को, कितने वर्कर्स को वहाँ से कुछ ना कुछ अमाउंट मिला है, कुछ ना कुछ wealth मिली है। और यूनिवर्स जब ये ऑब्जर्व करता है कि आपके थ्रू wealth लोगों तक जा रही है और आप इसे रोक नहीं रहे हो और आप अच्छी फीलिंग्स के साथ दे रहे हो, तो यूनिवर्स भी आपको अनलिमिटेड देना शुरू कर देता है। So this is the first way जो आपको अप्लाई करना है, जहां से आप चेंजेस क्रिएट करना शुरू कर पाएंगे। नाउ सेकेंड, जब भी आपको जिंदगी में कहीं से भी अमाउंट आए, यानी कि कोई भी अमाउंट आपको जब पे किया जा रहा है या किसी भी तरह आपको अगर कोई भी मनी मिल रहा है, अमाउंट मिल रहा है, तो start feeling the feelings of gratitude, feelings of love. क्योंकि बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बहुत कड़ी मेहनत करने के बावजूद भी उस तरह की wealth क्रिएट नहीं कर पाते, उन्हें उस तरह के रिवॉर्ड्स नहीं मिलते। कई बार तो उन्हें अपनी मेहनत के कंपैरिजन में कुछ भी पे ही नहीं किया जाता, लेकिन आपको कुछ मिल रहा है। तो start feeling the feelings of gratitude, और इस फीलिंग्स के थ्रू आप यूनिवर्स को ये मैसेज देना शुरू करते हैं कि you are a deserving one, यानी कि आप डिजर्व करते हैं। जैसे मैं एक एग्जांपल देता हूं कि एक टीचर आपको कुछ सिखाता है और आप थैंकफुल फील करते हैं, आप रियली रिस्पेक्ट करते हैं टीचर की, तो वो आपको और भी ज़्यादा सिखाना चाहता है। इन द सेम वे जब यूनिवर्स से जो आपको मिला है, जब आप उसके लिए थैंक्स की फीलिंग रखते हैं, तो यूनिवर्स भी आपको और भी देना चाहता है। So this is the second way. Now third, जब भी आप लोगों की सक्सेस को देखें, लोगों की ग्रोथ को देखें, तो आप खुश हो जाएं।
बहुत बार ऐसा होता है कि लोगों के मन में एक जलन की फीलिंग आ जाती है, यानी कि एक ऐसी फीलिंग आ जाती है जिसमें वो अनईजी फील करने लगते हैं, और वो अनईजीनेस किसके साथ अटैच हो रही है? यस, मनी के साथ अटैच हो रही है। तो आपको ये करना है कि जब भी नेक्स्ट टाइम आप किसी की भी बहुत खूबसूरत कार देखते हैं, घर देखते हैं, या किसी को ट्रैवल करता हुआ देखते हैं, या किसी की बहुत ही अच्छी लाइफस्टाइल देखते हैं, यानी आप कुछ भी ऐसा देखते हैं जिससे आपको पता चल रहा है कि सामने वाला पर्सन कितना सक्सेसफुल है या उसकी ज़िंदगी में wealth है, तो start feeling the feelings of happiness from within कि यूनिवर्स में कितना abundance है, यूनिवर्स में कितना कुछ है जो इतने सारे लोगों को देने के बाद भी खत्म नहीं होता। और जैसे ही आप ऐसा फील करना शुरू करते हैं तो यूनिवर्स को आप ये मैसेज रेडिएट कर रहे हैं कि you are also a deserving one, और आप भी इस तरह की wealth, इस तरह की सक्सेस को डिजर्व करते हैं। और ये फीलिंग्स के लेवल पे डीप विद इन आपके सबकॉन्शियस में जाके ये कुछ ऐसी फ्रीक्वेंसी की ट्यूनिंग्स करता है जिससे बहुत कुछ चेंज होना शुरू हो जाता है आपके एक्सटर्नल वर्ल्ड में भी। इंटरनल वर्ल्ड में आप चेंजेस क्रिएट करते हैं, रिजल्ट एक्सटर्नल वर्ल्ड में आता है, right? So this is the third way. Now fourth way की बात करते हैं जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट है और मैक्सिमम लोग इसे ही मिस कर जाते हैं। ज्यादातर लोग क्या करते हैं, जब Law Of Attraction के बारे में समझते हैं तो वो ये समझ लेते हैं कि सिर्फ विजुअलाइज करने से या सिर्फ इमेजिन करने से, Law Of Attraction लगाने से मेरी जिंदगी में wealth आ जाएगी। ऐसा नहीं होता। इसके लिए आपको एक चीज करना पड़ता है जिसे कहते हैं कि अपने आप को डिजर्विंग बनाना, और उसके लिए आपको करना है ये कि आपको अपने आप को एजुकेट करना है, आपको अपने लिए रास्ते ढूंढने हैं कि वो क्या रास्ते हैं जिससे आप और भी ज्यादा wealth क्रिएट कर सकते हैं। क्योंकि अगर आप रास्ते नहीं ढूंढ रहे तो एक्चुअली आप यूनिवर्स को मैसेज दे रहे हैं कि you are not ready for the wealth. जैसे मैं एग्जांपल देता हूं, अगर आप किसी बिजनेस में हैं तो फिर तो शायद ये बहुत ज्यादा पॉसिबल है कि आप हमेशा रास्ते ढूंढ रहे हैं अपने बिजनेस को ग्रो करने के, और वहां पे ग्रोथ की चांसेस बहुत ज्यादा होती हैं। लेकिन अगर आप किसी जॉब में हैं, किसी ऐसे प्रोफेशन में हैं जहां पे आपको एक फिक्स सैलरी मिल रही है, और अगर आप वहां पे सिर्फ Law Of Attraction लगाते रहेंगे तो ये बहुत मुश्किल है कि आपकी जिंदगी में बहुत सारी wealth आ जाए, क्योंकि आपको पता है कि आपको एक फिक्स सैलरी मिल रही है और वो फिक्स रेट के साथ बढ़ने वाली है with a duration of time. लेकिन अगर आप रास्ते ढूंढना शुरू करिए कि मैं ऐसा क्या पार्ट टाइम बिजनेस कर सकता हूं, या मे बी मैं क्या ऐसी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकता हूं ओवर द इंटरनेट, और मे बी मैं ऐसा कुछ शेयर कर सकता हूं, लोगों को कुछ एजुकेट कर सकता हूं, पढ़ा सकता हूं, या मैं ऐसा क्या कर सकता हूं, मैं शेयर मार्केट को स्टडी कर सकता हूं, मैं ऐसा क्या कर सकता हूं जिसके थ्रू मैं और भी ज़्यादा wealth को क्रिएट कर पाऊं, अट्रैक्ट कर पाऊं अपनी ज़िंदगी में। क्योंकि जब आप रास्ते ढूंढेंगे तो रास्ते एग्जिस्ट करते हैं, वो आपको दिखने लगेंगे, अभी तक आपको वो दिख नहीं रहे हैं। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं कि अगर आप भी आप अपने रूम में चारों तरफ देखें और आप देखने की कोशिश करें कि ब्लैक कलर की कौन-कौन सी चीजें आपके रूम में, चलो स्टार्ट करते हैं, चेक करो आपके रूम में चारों तरफ ब्लैक कलर की चीजें कौन-कौन सी हैं।
गुड, वापस आ जाओ। अब आपने देखा और आपने कुछ कुछ चीजें ब्लैक कलर की आइडेंटिफाई की। अब मुझे एक बात बताओ कि जब आपने ब्लैक कलर की चीजें आइडेंटिफाई की तो क्या आपको यह पता चला कि येलो कलर की चीजें कौन-कौन सी हैं? आप बोलेंगे नहीं, आपने तो ब्लैक कलर के बारे में बात कही थी। वही मैं कह रहा हूं कि जब आप अपना फोकस येलो पे रखेंगे तो ही येलो दिखेगा, अदरवाइज ब्लैक ही दिखेगा। यानी कि अगर आपकी जिंदगी में, अपनी जिंदगी में मनी का लैक कहां कहां है उस पर फोकस है तो आपको वो ही दिखेगा। येलो कलर यानी कि जहां पे अपॉर्चुनिटीज हैं wealth क्रिएट करने की, जब उस पर फोकस ही नहीं होगा तो वो दिखेगा नहीं। है तो अभी भी, अभी भी आप अपने रूम में देखें तो आपको कुछ ना कुछ येलो कलर का दिख जाएगा, लेकिन मे बी आपकी वॉल्स ही येलो कलर की हैं, लेकिन वो दिख नहीं रही थी, उस पर ध्यान नहीं था। क्यों? क्योंकि माइंड के पास वो कमांड नहीं था। मैं लास्ट टेन ईयर्स से in the field of mind programming work कर रहा हूं और मैं इन चीज़ों को बहुत ही अच्छे तरीके से समझ रहा हूं और अपने पार्टिसिपेंट्स के साथ शेयर करता हूं कि कैसे आपकी Subconscious Mind की प्रोग्रामिंग आपकी जिंदगी को डिटरमाइन कर रही है, right? So this is the fourth way. Now fifth way, fifth way is using the visualization power. जब भी आप चाहो आप अपनी visualization पावर को यूज करना शुरू करो। मैंने वीडियोस क्रिएट किए हैं visualization के ऊपर, आप यूट्यूब पे जाके सर्च कर सकते हैं visualization space Ved space NLP। अगर आप टाइप करेंगे तो आपको मेरी बहुत सारी वीडियोस मिल जाएंगी जिससे आप ओपन आइज visualization को भी समझ पाएंगे। और मैं आपको फिर भी अभी क्विकली बताता हूं कि दो visualization आप जरूर करें। एक है ओपन आई visualization, यानी कि जब आप अपने दिन में फंक्शन कर रहे हैं तो आप खुली आंखों से विजुअलाइज करिए वो रिजल्ट्स जो आपको जिंदगी में चाहिए, ऐसे मानो कि वो मिल चुका है। यानी कि अगर आप सपोज करो आप एक, अ, मारुति ड्राइव कर रहे हैं, आप एक कार ड्राइव कर रहे हैं और आप चाहते हैं कि आपके पास एक बहुत ही अमेजिंग कार हो, मे बी रॉल्स रॉयस हो या बीएमडब्ल्यू हो या मर्सिडीज हो, तो आप अपनी मारुति को ड्राइव करते हुए ही ये इमेजिन करिए, ये फील करिए कि आप अपनी उस ड्रीम कार को ड्राइव कर रहे हैं। आप जिस घर में रहते हैं उस घर में रहते हुए ये महसूस करना शुरू करिए, वो लव फील करना शुरू करिए, मानो कि आप अपने ड्रीम हाउस में रह रहे हैं, राइट? इस तरीके से आप बहुत सारी और चीज़ें कर सकते हैं। आप अपने ऑफिस में वर्क कर रहे हैं, मे बी अभी आपके पास एक छोटा सा स्टाफ है, लेकिन आप इमेजिन करिए कि हंड्रेड्स ऑफ लोग हैं जो आपके लिए काम कर रहे हैं। आप देखेंगे कि आपकी फीलिंग देन एंड देयर ही चेंज होना शुरू हो जाएगी। और फीलिंग ही तो वो फ्रीक्वेंसी है जिसके थ्रू आप जिंदगी में चीज़ों को अट्रैक्ट करते हैं। तो यह है ओपन आई visualization. और साथ-साथ मॉर्निंग में आप क्लोज्ड आई visualization भी कर सकते हैं, जिसमें आप विजुअलाइज कर सकते हैं उस लाइफस्टाइल को जो आप जीना चाहते हैं। मे बी आपको wealth ड्राइव करती है तो आप मेटेरियलिस्टिक चीज़ें देख सकते हैं। मे बी आप देख सकते हैं कि कैसे घर में आप रहते हैं, इमेजिन कर सकते हैं, विजुअलाइज कर सकते हैं कैसी कार्स को आप यूज़ करते हैं, किस तरह से आप ट्रेवल करते हैं, कैसे आप टूर करते हैं।
और साथ के साथ उसी पर्टिकुलर टाइम पे हो सकता है कि आपको कंट्रीब्यूशन गोल्स ज़्यादा टच करते हैं, तो आप विजुअलाइज कर सकते हैं कि कैसे आपके थ्रू लोगों की ज़िंदगी में वैल्यू एडिशन हो रहा है, कैसे आप लोगों को हेल्प कर रहे हैं उनकी नीड्स पूरी करने के लिए, ज़रूरतमंदों की मदद कर रहे हैं आप, राइट। और कितने लोगों की ज़िंदगी में चेंजेस आ रहे हैं आपके थ्रू। हो सकता है आपको ये चीज़ें ड्राइव कर रही हों, तो ये विजुअलाइज करना शुरू करिए जब हर रोज़ आप सुबह उठ रहे हैं, और ये visualization आपके Subconscious Mind को प्रोग्राम करना शुरू करेगी उन अपॉर्चुनिटीज़ को देखने के लिए जो आपकी ज़िंदगी में wealth को ड्रॉ करके ला सकती हैं, अट्रैक्ट करके ला सकती हैं, क्योंकि एग्जिस्ट तो वो अभी भी करती हैं, दिख नहीं रही थी वो दिखनी शुरू हो जाएंगी, राइट। तो ये फाइव वेज को आप यूज करना शुरू करिए और देखिए कि कितने चेंजेस आप क्रिएट कर पाएंगे in the times to come. और ये बहुत जल्दी हो जाता है, लेकिन आप अपने आप को ट्यून करना शुरू करें सबसे पहले। और अभी मुझे कमेंट करके बताइए कि ये फाइव वेज में से वो कौन से वेज हैं जिसे आप मिस कर रहे थे। पॉइंट नंबर वन मिस कर रहे थे, टू मिस कर रहे थे, थ्री, फोर, फाइव, कौन सा ऐसा पॉइंट है जो आप मिस कर रहे थे या कौन कौन से पॉइंट है जो मिस कर रहे थे, सो that कि आपके माइंड को पता चले कि ये वो पॉइंट है जो मैं मिस कर रहा था या मिस कर रही थी और इस पे मुझे अब से काम करना शुरू करना है, राइट। और ये सारी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में बहुत अमेजिंग चेंजेस क्रिएट करने वाले हैं। मैंने बहुत सारी वीडियोस क्रिएट की हैं जो यूट्यूब पे अवेलेबल हैं। अगर आप उस चैनल पे जाके Program Your Mind जो मेरा चैनल है वहाँ पे आप इसे एक्सप्लोर करेंगे तो आप देखेंगे कि जो भी नॉलेज, जो भी लर्निंग आप चाहते हैं अपने माइंड से रिलेटेड, लाइफ को इन्हेंस करने से रिलेटेड, वो सब कुछ वहां पे अवेलेबल है। Just make the best use of it, right, and live the life that you deserve. I will see you in the next video.